हेलो श्रेंट्स तो कैसे हैं आप सभी आज का अपडेट हमारे फिफ समिस्टर के रिजिशन के उपर होने वाला है जैसा कि आप सब जानती होंगे फोर्ट समिस्टर के सभी कोर्सिस के रिजल्ट डिक्लियर कर देगे हैं अब सीधा होगा आपका 3rd year का रिजिशन जिसमें आपके 5th and 6th semester दोनों इंक्लूड होंगे अब बातरे इसका form का link है वो कब तक आएगा और कहां पर आएगा और अजो आपका free structure है कितना रहने वाला है इस बार आपके courses के कितनी space जाने वाली है और जो आपके रिजिशन है वो कब से start होंगे बाकि आप सब को पता ही है classes आपकी start कर दी गई है 5th semester की अब बातरी study metal बेगा बिना रिजिशन के मिल जाएगा यह सारे जो भी आपके मंड में doubts है सबी clear किया जाएंगे आपको वीडियो का इंट तक जूरू देखना है उससे पहला अगर आपको अगर थर्ड एयर का रिजिशन कराना है इसके लिए आपका 3rd sem और 4th sem का result आना चाहिए तो पहले नहीं आया था अब final declare कर दे गया है अब बातरी जो आपका 3rd year का रिजिशन होगा जिसमें आपके 5th and 6th semester के subjects तो include होंगी उसी के साथ आपके जितनी भी subjects में ER आई है चाए वो 1st sem में आई हो चाए 2nd sem में आई हो चाए 3rd sem में आई हो उन सभी के ER की subjects की जो payment रहेगी वो आपके 3rd year के relation यानि 5th semester के relation के साथ include होगी ये बात आपको ध्यान रखनी है तो जितने भी subjects में आप fail है उन सभी की payment आपको इस बार करने होगी 5th semester के relation के time जिसमें आपके 5th and 6th semester के तो एक main fees तो रहेगी उसे के साथ आपकी per subject की 100-200 रु form कहां पर आएगा देकि form आपके dashboard पर ही आएगा जैसे आपने dashboard login करेंगे अपना roll number और soul का बार कोड़ डाल कर उसे में आपको जो form का link है वहां पर activate हो जाएगा ये बात आपको शुल में आगे अब बातरी जो आपका फिश च्रुक्षर है वह कह रहने वाला है देखिए मै आप include कर लिजेगा अगर आप fail वाले subjects हैं मैंने आपको main subject की fees बता दिये मलब main पूरा third year की जिसमें आपका fifth semester और sixth semester include होगा जिसमें आपकी fees रहने वाली है 3700 रूपे से लेकर 42 रूपे तक 3708 से बीच में लेकर 4200 की बीच आपकी fees रहने वाली है थोड़ी बहुत उपर न अब बातरी में की जो आपकी classes हैं वो तो conduct करवाई जा रही है बुक्स आपको क्या बिना registration के मिल पाएगी या नहीं देखिए मैं आपको बुक्स के लिए आपको चीए होता है फी रिस्ट जिसमें आपको subject mention होता है वो कब आईगी जब तक आपको registration नहीं होगा जब तक अब बात रही जो आपको main doubt है registration कब से start होंगे देखिए अभी सोल की तरफ से कोई नहीं कोई official update आया है पर हमारा मानना यह है कि result के बाद आपके जो registration है वो start कि जाते हैं अब आप यह मान सकते हो कि October के first या second week से पहले पहले आपके registration का link activate कर दे जाएगा अब वो September के last week यान September के last week या October के first week में start कर दे जाएगा यह बात आपको ध्यान रखने है उस तक के लिए आपको बस fee security करके रख लेनी है अगर आपकी कोई भी failure subject नहीं है तो आप 4,500 तक या 4,200 तक एकटा करके रख लिजे और failure subject हैं तो उनके इसाफ़ते 100-200 रुपे per subject include करके रख लिजेगा क्योंकि registration के time आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए क्योंकि काफी student ऐसे हैं जो भाहर रहते हैं जॉब करते हैं कुछ भी problem हो सकती है तो बस मैं 19 students के बारे में बता रहा हूँ कि आपके duration है September के last week या October में first week से start कर दे जाएंगे मैंने आपको fee structure भी बता दिया है form का आएगा व comment से पूछ सकते हैं तो चले वी वीडियो को ही खदम करते हैं